Friends, आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए तीन important topic यानि तीन ऐसा structures जो इंग्लिज बोलने के लिए बहुत important है और अकसर learner यहाँ confused रहते हैं तो आईए Friends, इन सभी structures का इस्तेमाल सीखें ताकि बात जब अंग्रेजी बोलने की हो तो आप कहीं पीठे नहरा जाएं Friends, अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को किलिक करें ताकि मेरा लेटेस वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सकते Friends, सबसे पहला topic है lead to अकसर लर्नर ये पूछते हैं कि lead to का सही इस्तेमाल क्या है और हम spoken English में lead to को कैसे बोलें तो आईए Friends, इस concept को समखें Friends, lead to means ले जाती है या पहुंचाती है जैसे अगर आपको कहना हो यह काम तुम्हें नर्क में ले जाएगी या यह काम तुम्हें नर्क में पहुंचा देगी तो आप कहेंगे या यह काम तुमको नर्क में पहुंचा देगी या तुमको नर्क में ले जाएगी Friends, अगर आपको कहना हो, वे लोग तुमको बुराई की और ले जा रहे हैं, या वे लोग तुमको बुराई की तरफ ले जा रहे हैं, तो आप कहेंगे, They are leading you to evil, यानि वे लोग तुमको बुराई की तरफ ले जा रहे हैं, या गुनाह की और ले जा रहे हैं, Friends, अगर आपको क रहेंगे, this work leads you to greatness, तो उमीद करता हूँ, friends की lead to के बारे में आपने शांदार तरीके से समझा, कि lead to को कैसे इस्तेमाल करना है, friends अगर हम इसके structure की बात करें, तो आप lead to का इस्तेमाल tense के according करेंगे, यानि आपके sentence जिस tense में रहे, उस tense के according आप इसे इस्तेमाल करेंगे, इस तरह के sentences बोलने पड़ते हैं, जाम कहते हैं, अध्यापप होकर तुम जुट बोलते हो, क्या तुमको शर्म नहीं आती, तो आप कहेंगे, अमीर इंसान होते हुए भी, तुम लाग्ची हो, क्या तुमको शर्म नहीं आता है, तो आप कहेंगे, तो आप कहेंगे, तो फ्रेंट्स जब हमें अपने life में कहना हो, होते हुए, तो आप इस्तेमाल करेंगे, आईये फ्रेंट्स आप तीसरा टॉपिक देखते हैं, आईये फ्रेंट्स आप सपोस्च टू बी का इस्तेमाल क्या है, Friends, कई बार हमें अपने life में इस तरह के sentences बोलने पड़ते हैं, जहां हम कहते हैं, कि तुम्हें कुछ होने की उमीद की जाती है, या तुम्हें कुछ बनने की आसा की जाती है, तो Friends, जब आपको कहना हो, कि तुम्हें कुछ बनने की उमीद की जाती है, तो आप supposed to be का इस्तेमा करेंगे कैसे करेंगे आई इस बात को एक्जाम्पल में बहतर तरीके से समझे अगर आपको कहना हो तुम्हें एक डॉक्टर बनने की आसा की जाती है या आपको एक महानेता बनने की उमीद की जाती है तो आप कहेंगे अगर आपको कहना हो उसे एक किर्केटर बनने की उमीद की जाती है तो आप कहेंगे He is supposed to be an expert engineer Friends अगर आपको कहना हो उसे एक किर्केटर बनने की उमीद की जाती है या उसे एक किर्केटर बनने की आसा की जाती है तो आप कहेंगे He is supposed to be a किर्केटर To Friends जब कभी भी आपको अपने life में इस तरह के sentences बोलना हो जहां आप कहना चाहें उम्मीद की जाती है, आसा की जाती है, तो आप I am supposed to be, he is supposed to be, she is supposed to be, you are supposed to be, they are supposed to be, यानि जो आपका subject हो, उसके बाद आप helping work, फिर supposed to be का इस्तेमाल करेंगे, उम्मीद करता हूं friends की या तीनों structure आपको बहुत परसंद आया होगा, friends अगर वाकई आप तीनों structure को सांदार तर structures पर, तीन सेंटेसें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ताकि मैं देख सको कि आपने सही सीखा या गलत, तीन सेंटेसें कमेंट बॉक्स में टाइप करें और मैं चेक करके बताऊंगा कि आपने सही लिखा या गलत, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए झाल